Hello guys, welcome back to the other video. और आज हम बात करने वाले हैं दो भूत की ऐसी प्रजातियों के बारे में जिन्होंने हॉलीवुड और बॉलीवुड दोनों में धमाका मचाया था एक टाइम पर। आज हम बात करने वाले हैं Annabelle और Tatya Vinchu. हम जानेंगे कि इनके बीच में क्या डिफरेंस था, कौन है ज्यादा ताकतवर। तो बिना कुछ टाइम वेस्ट करे चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं Annabelle के बारे में। ये ऐसी डॉल है और ये ऐसी भूत है जो कि महंगे कपड़े पहनती है। बात करते हैं Tatya Vinchu के बारे में तो ये हमारी तरह गरीब आदमी है, बेचारा मेले वाले कपड़े पहनता है।
मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ।
बात करें Annabelle की तो मेकअप करने के बाद भी भूतनी लगती है।
गजब बेइज्जती है।
और बात करें Tatya Vinchu की तो ये बिना फेयर एंड हैंडसम लगाए क्यूट लगता है।
अल्लाह माफ करे, बहुत मनहूस लग रहे हो, मत करो, रहने दो।
और बात करें Annabelle की तो ये लोगों को धोखा देकर उनका फायदा उठाती है। खैर ये तो हर लड़की करती है।
Sorry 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 sorry.
बात करें अपने Tatya Vinchu की तो ये भाई ये जो करता है खुले आम करता है।
वेल डन, तालियां होनी चाहिए।
बात करें Annabelle की तो लोग इसको डेविल डॉल के नाम से भी संबोधित करते हैं।
अच्छा।
बात करें अपने Tatya Vinchu की तो इसको पीठ पीछे लोग बावला भी कहते हैं।
Emotional damage.
बात करें Annabelle की तो ये डर के नाम पे बस सर घुमाती है ऐसे ऐसे।
ये क्या है?
बात करें अपने Tatya Vinchu की तो उड़ उड़ के लात घूसे मार के लोगों की गांड तोड़ देता है। बात करते हैं Annabelle की तो ये बेचारी गूंगी है, कुछ बोल नहीं सकती है।
गूंगी हो।
बात करें अपने Tatya Vinchu की तो ये जब बोलता है लोगों को चुप करा देता है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
बात करें Annabelle की तो ये जाहिल है, गवार है, मतलब पढ़ाई लिखाई से इसका दूर दूर तक कोई नाता नहीं है। बात करें अपने Tatya Vinchu की तो इसको तंत्र मंत्र में पी एच डी हासिल है, बहुत ज्यादा तंत्र मंत्र की नॉलेज है भाई को।
ये क्या बात ये क्या बात करता है यार।
बात करें Annabelle की तो इसको एड एंड लॉरी ने अपने डब्बे में बंद करके घर के बैकयार्ड में रखा हुआ है।
ससुर।
बात करें Tatya Vinchu की तो जब तक भौओं के बीच में गोली नहीं लगी भाई ने फाड़ के रख दी लोगों की। तो ये तो था कंपैरिजन Tatya Vinchu और Annabelle का। I hope कि आपको जो भी कंपैरिजन था वो अच्छा लगा होगा, आपको पता चला होगा कि क्या क्या डिफरेंसेस है, क्या क्या सिमिलैरिटी है Tatya Vinchu और Annabelle के बीच में। और इन दोनों के एक लव लाइफ के ऊपर भी वीडियो बनाने की मैं सोच रहा हूँ, तो आप बताना क्या इनकी लव लाइफ पे आप वीडियो देखना चाहते हो कि नहीं कमेंट सेक्शन में। And I hope you guys like this video, so please subscribe the channel and share with your friends. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे किसी वीडियो के साथ, तो तब तक अपना ध्यान रखो, सुरक्षित रहो एंड जय हिंद।